वेलकम बैग आईस आज हम लोग अंतरा इंजेक्शन के साइड इफेक्स के बारे में डिसकस करेंगे और देखिए यह जो इंजेक्शन है यह आप लोगों को प्रेग्नेंसी से बचाता है बट इसके जो साइड इफेक्स हैं जब यह किसी महिला को होते हैं तो वो मेंटली तोर पर बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होती है अधिकतर के इसीज में ऐसा भी देखा गया है कि महिलाएं इस इंजेक्शन की पहली डोस को लगवाने के बाद वो नेक्स डोस नहीं लेती हैं ज़्यादा वो मेंटली तोर पर परेशान होती है तो इस वीडियो में हम लोग ब्रीफली डिसकस करेंगे कि अंतरा इंजेक्शन के साइड इफेक्स कौन-कौन से हैं कब आप लोगों को इइस साइड इफेक्स से परेशान नहीं होना चाहिए और कब आपको ऊर्ण डोक्टर से मिलना चाहिए देखे सबसे पहले तो मैं आपको ये समझाना चाहूंगा कि ये जो अंतरा इंजेक्शन आप लोग लगवाते हो ये एक होर्मोन का इंजेक्शन होता है इसके अंदर जो इंग्रीडियन्ट है वो होता है मेड्रोक्सी प्रोजेस्टरोन एसीटेट 150 mg की इसकी डोज होती है अब ये जो मेड्रोक्सी प्रोजेस्टरोन एसीटेट है ये प्रोजेस्टरोन होर्मोन का सिंथेटिक वर्जन है अब ये बात मैं आप लोगों को क्यों बता रहा हूं वो इसलिए बता रहा हूं ताकि आप लोगों को समझा सके कि जब आप लोग या कोई महिला इस इंजेक्शन को जब वो लेती है तो उनकी बोडी में प्रोजेस्टरोन होर्मोन का जो लेवल है वो एकदम से इंक्रीज हो जाता है आपकी बोडी शोक हो जाती है जो brain है supreme command है मह फिर क्या होता है evolution नहीं होता है मतलब अंडा फूरता नहीं है राइट अब अगर किसी महिला के शरीर से अंडा नहीं फूटेगा तो फिर pregnancy लगने के chances is almost खतम हो जाते हैं अब किसी महिला को अगर evolution नहीं हो रहा होता है तो फिर उनकी monthly cycle नहीं आती है मतलब महिलाओं को periods आन बंद हो जाती है तो इस परकार यह जो injection है अपना काम करता है अब ज्यादा तर cases में क्या होता है कि यह जो अंतरा injection है यह government hospital में free of cost लगता है और अगर आप इस injection को किसी private hospital में लगवाते हैं तो यह अलग-अलग नाम से आता है जैसे कि खुशी injection परी injection या फिदिंपा injection या डीपो प्रोवेरा करके भी यह injection मिलता है अगर आप किसी private doctor से इस बारे में discuss करोगे कि हाँ यह injection आप लोगों को लगवाना है तो जो doctor है जदा तर आपको यह injection लगवाने के advice नहीं देते हैं चीक है और easily लगाते भी नहीं है क्यों नहीं लगाते हैं क्योंकि इस injection को लगान दर्द कमर में दर्द होता है ठीक है कई महिलाओं को periods आना बंद हो जाती है अब महिलाएं जो हैं वो इतना mentally तोर पर disturb हो जाती है कि एक doctor को भी समझाना मुश्किल हो जाता है कि यह जो चीजें हो रही हैं आप लोगों के साथ यह बिलकुल normal है ठीक है अब जब monthly cycle नहीं आत या उनकी monthly cycle खराब हो गई है या फिर बच्चेदानी खराब हो गए क्योंकि तभी periods नहीं आ रहे हैं कुछ महिलाओं को यह लगता है कि उनकी बच्चेदानी में गंदा कून इखटा हो रहा है उनकी monthly cycle नहीं आ रही है या कई लोगों को यह भी लगता होगा कि उनको बाद आपने pregnancy नहीं होगी राइड तो ज्यादतर cases में क्या होता है महिलाओं पहली dose को लेने के बाद अगली dose ही नहीं लेती है अब हम लोग बात कर रहे थे कि इस injection को लगवाने के बाद side effects कौन-कौन से होते हैं तो पहला तो यही है कि आप लोगों को pregnancy के syno symptoms महसूस होने लगते हैं जैसे कि nausea, vomiting या फिर breast pain होता है, पेट में दर्द होता है, कमर में दर्द होता है, टांगों में दर्द होता है, wide discharge होता है, mood swing होता है, weakness हो जाती है, चक्कर आते हैं, तो यह कुछ pregnancy के syno symptoms है, ठीक है, इसके साथ साथ जो महिलाओं को monthly cycle की bleeding है, वो irregular हो जाते है, कभी आपक heavy bleeding होगी, कभी आपको sporting होगी, ठीक है, तो यह सब चीजे आपको एक से दो मन्त जादा परेशान करती है, सेम ऐसे ही जैसे किसी महिलाओं को pregnancy होती है, तो पहले के जो तीन मन्त हैं, वो जादा परेशान वाले होती है, फिर सब कुछ जो pregnancy के syno symptoms है, वो disappear हो जाती है, तो इस injection को लगवाने के बाद आपको एक दो मन्त यह सब प्रोब्लम होती है, अब प्राइवेट होस्पिटल में अगर आप यह injection लगवाते हैं, तो इसके साथ हम लोग आपको कुछ दवाईया भी देती है, जैसे कि आपको पेट भी फूला फूला लगता है, इस injection को लगवाने के जाती है, ताकि क्या हो, आपकी बोडी इस injection को समझ सके, खुद को एड़ेस्ट कर सके, फिर जब आपकी बोडी एड़ेस्ट हो जाती हो और आप लोग नेक्स डोस लेती हो, तो यह जो परेशानिया थी, यह सब कुछ खतम हो जाती है, अगले कुछ जो साइड इफेक्स हैं जैसे कि आप लोगों को हैवी ब्लीडिंग होती है, कुछ महिलाओं को पीरियट्स आना बंद हो जाते हैं, जब तक आप इस injection को लगवाते रहते हो, ठीक है, तो कुछ महिलाओं को यह लगता है कि उनकी बचेदानी खराब है, उनकी बोडी में गंदा खुनी खटा हो रहा तो एक साल में आपका जो बोडी वेट है वो एक से दो किलो तक बढ़ सकता है, क्योंकि जब प्रोजेस्टरोन का लेवल इंक्रीज होता है, तो आपकी बोडी में वाटर रेटेंशन भी इंक्रीज होता है, जिससे आपका बोडी वेट बढ़ जाता है, तो इस केस में मैं स बोन डेंसिटी कम हो जाती है अब इसका भी लोगों ने हवा बना दिया है देखिए इस इंजेक्शन को अगर आप लोग लगातार 5 साल तक लगवाते हो ठीक है तो इससे जो बोन डेंसिटी है वो 5-7% तक डिक्रीज होती है लेकिन ये पूरी तरह से रिवर्सिवल है मतलब जब आप इस इंजेक्शन को लगवाना बंद कर देते हो तो आपकी जो ये बॉन डेंसिटी है जो मतलब आपकी हड़ियां कमजोर हुई है वो नोर्मल हो जाती है बट ऐसा नहीं है कि आप लोगों को हम लोग कुछ दवाया नहीं देते हैं इन फैक्ट गवर्मेंट अगर आप लोग अंतरा इंजेक्शन लगाते हो तो आपको कुछ बॉस्टर भी देते हैं जैसे सप्लिमेंट्स हो गया या फिर डी थ्री हो गया आयरन की दवायां हो गई ठीक है तो ये सब दवायां भी आपको टाइम टो टाइम देते रहते हैं तो जादा फरक नहीं महिला को प्रेगनेंसी होती है उनकी जो बॉन डेंसिटी है वो तीन से साथ परसेंट डिक्रीज हो जाती है और डूरिंग ब्रेस फीडिंग जब बच्चा दूद पीता है तब उस टाइम भी जो बॉन डेंसिटी है वो तीन से पांच परसेंट डिक्रीज हो जाती है और य को periods नहीं आ रहे हैं, फिर बाद में future में pregnancy conceive करने में problem आएगी, बट ऐसा कुछ नहीं होता है, अधिकतर cases में देखा गया है कि जब आप लोग इस injection को लगाना बंद कर देते हैं, तो आपकी जो fertility है, जो अंडा बनने की kriya है, जिसे evolution बोलते हैं, वो लगबग लगबग 3 महिन के अंदर अंदर 80% महिलाओं को pregnancy conceive हो जाती है, बट अगर आप लोगों को एक साल तक pregnancy conceive नहीं होते हैं, तो उसमें परेशान होनी की ज़रूरत नहीं है, आप अपने डोक्टर से मिलेंगे, तो आपको कुछ दवाईयां देंगे, उससे आप लोगों को pregnancy conceive हो जाएगी, अब इस वीडियो में मेरी यही advice रहेगी आप लोगों को कि अगर आप लोग इस injection को लगवाने का plan कर रहे हैं, तो सबसे पहले तो आप लोगों को यह समझना होगा कि इस injection को लगाने के लगबक एक से दो मन्त तक आप लोगों को problem रह सकती है, तो अगर आप इस injection को private hospital में लगा करते हैं, तो आप लोगों को कुछ दवाईयां देते हैं, उससे आप लोगों को problem कम रहती है, दूसरा यह है कि जिन लोगों को यह लगता है कि इस injection को लगाने के बाद उनको monthly cycle immediately आ जाएं, तो ऐसा होना possible नहीं है, monthly cycle जो periods हैं, उनको आने में time लगता है, लगबक 6 मनत का, फिर कुछ महिलाओं को या कुछ लोगों को, couples को यह लगता होगा कि इस injection को लगाने के immediately बाद वो conceive कर लेंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, दुबारा से conceive करने में कम से कम एक साल का time लग जाता है, तो अगर आप लोगों के अंदर patience नहीं है, जल्दबाजी ज़्यादा है तो आप इस injection को लगवाना stickly avoid करें, आचा करता हूँ, इस वीडियो में दी गए जानकारी आप लोगों के लिए काफी useful और benefit रही होगी, मैं मिलता आप से next वीडियो में, एक बहुत इंटरस्टिंग टोपिक के साथ, तब तक के लिए stay healthy, stay fit, thanks for watching this video